नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों लेके आ चुका हूं आप सभी के लिए जीके की यानी कि सामान्य अध्ययन यानी कि जनरल अवेयरनेस की बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन की सीरीज़। आज से आपकी सीरीज स्टार्ट हो रही है। ये आपके रेलवे के सभी एग्जाम्स में यूज़ होगी, जैसे कि अभी वैकेंसी आई हुई है आपकी एनटीपीसी की और Group D की। तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए वीडियो सीरीज़, तो वीडियो को पूरा देखना और लास्ट में फीडबैक जरूर देना कि आप कैसा आपको वीडियो लगा। तो आज के वीडियो के अंदर बेसिकली जो सब्जेक्ट इंक्लूड मैंने किए हैं वो आपके ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी और करंट अफेयर्स। साइंस इसके अंदर नहीं है, साइंस की मैंने अलग से सीरीज स्टार्ट कर दी है पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन की। कल स्टार्ट कर दी थी मैंने वो सीरीज़, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर जाओ और वो वीडियो भी देख लो, यहाँ ऊपर हेडलाइन में भी लिंक आ रहा होगा। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन, क्या भारत में जैव भौगोलिक यानी कि बायोज्योग्राफिकल क्षेत्र कितने हैं? तो वो टोटल दस है। दूसरा क्वेश्चन, क्या अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो गुरु शिखर। तीसरा, भारत का मानक समय जिसे स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं कितने देशांतर का स्थानीय समय है? वो है 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर। तो वन लाइनर क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट किया मैंने आप सभी के लिए। फोर्थ आपका क्वेश्चन है कि भारतीय मानक समय यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम आईएसटी के संदर्भ में कौन सा हांगकांग का सही मानक समय यानी कि स्टैंडर्ड टाइम प्रदर्शित करेगा? वो करेगा भारतीय मानक समय आईएसटी प्लस 2.30 घंटे यानी कि आवर्स। पांचों क्वेश्चन के सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश में है। छठा क्वेश्चन के बांग्लादेश की स्थलीय सीमा किसके साथ लगती है यानी कौन कौन से देशों के साथ लगती है? वो लगती है भारत के साथ और म्यांमार के साथ। सातवां क्वेश्चन कि किसे अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है? वो कहा जाता है कोची को। आठवां क्वेश्चन कि जोगबनी विराटनगर एवं जयनगर बिजलपुरा बर्दिबस लाइनें भारत को किस देश के साथ जोड़ती है? तो भारत को जोड़ती है नेपाल के साथ। नौवां क्वेश्चन के भारतीय समुद्र तट की लंबाई कितनी है? 7516.5 किलोमीटर, यानी कि टोटल जो भारतीय समुद्र की समुद्र तट की जो लंबाई है भारत में वो कितनी है बता रखी है। दसवां क्वेश्चन के कर्क रेखा राजस्थान, मिजोरम, त्रिपुरा तथा मणिपुर में से किससे होकर नहीं गुजरती है, ये आपको बताना है। तो कहाँ से नहीं गुजरती है इन चारों में से? मणिपुर में से नहीं गुजरती है। बाकी जो तीनों आपको बता रखे हैं राज्य वहाँ से गुजरती है। ग्यारहवां क्वेश्चन के केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? धनबाद में। बारहवां क्वेश्चन के प्रमुख रोग जैसे पीला रस्ट, भूरा रस्ट एवं कीटू रोग किस फसल को प्रभावित करते हैं? तो वो करते हैं गेहूं की फसल को। तेरहवां क्वेश्चन के पोंटियानक, कैरो पोर्ट ब्लेयर तथा एडिस अबाबा शहरों में से कौन सा भूमध्य रेखा यानी कि इक्वेटर की लाइन पर पड़ता है? तो कौन सा शहर पड़ता है इक्वेटर इन सभी में से? पोंटियानक। आगे चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन की ओर के शुक्र ग्रह यानी कि वीनस का अन्वेषण यानी कि इन्वेस्टिगेशन करने के लिए सबसे पहले रोबोट अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? कौन सा वो सबसे पहले जो रोबोट अंतरिक्ष यान गया था वहाँ की इन्वेस्टिगेशन के लिए उसका नाम यहाँ पे पूछा गया है, वो है मैगेलन। पंद्रह क्वेश्चन के सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम क्या है? उसे कहते हैं हम प्रकाश मंडल यानी कि फोटोस्फीयर।
सोलहवां क्वेश्चन के मैन रहीम रेखा किन दो देशों की सीमा रेखा है? तो कौन से दो देश हैं? रूस और फिनलैंड। सत्रहवां क्वेश्चन के सबसे ऊंचा जलप्रपात यानी कि वाटरफॉल कौन सा है? पूरे वर्ल्ड के यहाँ पे बात हो रही है एंजल जलप्रपात जो कि है वेनेजुएला में। अठारहवां क्वेश्चन, नामीब रेगिस्तान कहाँ पे स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में, नामीबिया में। उन्नीसवां question, land of golden pagoda किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है म्यांमार, बर्मा को। बीसवां क्वेश्चन, नील नदी यानी कि जो आपकी नाइल रिवर है का उद्गम स्थल क्या है, कि कहाँ से वो निकलती है? वो है विक्टोरिया झील यानी कि लेक विक्टोरिया, यहाँ से उसका उद्गम होता है। इक्कीसवां क्वेश्चन के विश्व वन्य जीव निधि का शुभंकर यानी कि मैस्कॉट क्या है? वो है पांडा। बात करें बाईसवें क्वेश्चन की, थोड़ा सा एकदम जूम कर देते हैं कि भूमंडल यानी कि प्लेनेटरी हवाएं कौन सी होती है? तो वो कौन सी हवाएं होती है जो कभी दिशा नहीं बदलती है, उन्हें हम कहते हैं भूमंडलीय हवाएं। तेईसवां क्वेश्चन के ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? वो है सिडनी। चौबीसवां क्वेश्चन, ये आपकी जनजाति का एक क्वेश्चन है कि पिग्मी, ठीक है, एक पिग्मी जनजाति है, ट्राइब है, कहाँ से जुड़ी हुई है ये आपको बताना, ये है अफ्रीका से जुड़ी हुई, अफ्रीका की ये जनजाति है। पच्चीसवां क्वेश्चन कि दक्षिण अफ्रीका में किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है हीरे की खानों के लिए। आगे चलते हैं आज की छब्बीसवें क्वेश्चन की ओर के संविधान का मसौदा तैयार करने वाली समिति, जिसे हम ड्राफ्टिंग ड्राफ्टिंग कमेटी कहते हैं, के अध्यक्ष कौन थे? B R Ambedkar. सत्ताईसवां क्वेश्चन के किस देश ने सबसे पहले विश्व को लिखित संविधान दिया था? वो दिया था अमेरिका ने। अट्ठाईसवां क्वेश्चन के समान नागरिक संहिता यानी कि कॉमन सिविल कोड या फिर इस जिसे हम कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड किस राज्य में लागू है? तो वो सिर्फ और सिर्फ गोवा में लागू है, भारत का एक ही राज्य है जहाँ पे ये लागू है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की कि प्रभुत्व संपन्न यानी कि सोवरेन, समाजवादी यानी कि सोशलिस्ट, पंथ निरपेक्ष यानी कि सेक्युलर और लोकतंत्रात्मक यानी कि डेमोक्रेटिक शब्द संविधान के किस भाग में पाए जाते हैं? तो ये संविधान के प्रस्तावना में पाए जाते हैं ये सारे वर्ड्स। तीसवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान में नीति निदेशक तत्व को लिया गया है कहाँ से? आयरलैंड के संविधान से। इकतीसवां क्वेश्चन कि ग्राम पंचायतों की आय का स्रोत यानी कि इनकम सोर्स क्या है? तो बेसिकली जो यहाँ का इनकम सोर्स होता है वो होता है व्यावसायिक कर, व्यावसायिक टैक्स। बत्तीसवां क्वेश्चन, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग अथवा जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को किस अनुच्छेद में निषेध किया गया है? तो वह अनुच्छेद पंद्रह। तैंतीसवां क्वेश्चन के भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? Doctor S Radhakrishnan. चौंतीसवां क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संकल्प किसके द्वारा पेश किया जाता है? वो किया जाता है राज्यसभा द्वारा, क्योंकि ये जो उपराष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है। पैंतीसवां क्वेश्चन के ऑल इंडिया सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो वो करता है राष्ट्रपति।
छत्तीसवां क्वेश्चन के दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक के प्रथम एक घंटे प्रश्नों को पूछने एवं उत्तर देने में लगाए जाते हैं, जिसे जाना जाता है किस नाम से? प्रश्नकाल नाम से। ठीक है, उस टाइम को हम कहते हैं प्रश्नकाल। सैंतीसवां क्वेश्चन के अनुच्छेद उन्यासी यानी कि सेवेंटी नाइन के अनुसार संसद का अभिन्न अंग कौन कौन होता है? वो होता है राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। अड़तीसवां क्वेश्चन के भारत की संसद में लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वो थे गणेश मावलंकर। उनचालीसवां क्वेश्चन के भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र क्या है, आयु क्या होनी चाहिए? पच्चीस साल। चालीसवां क्वेश्चन के संघीय मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव यानी कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाया जाता है केवल लोकसभा में। यह आपने हाल ही में दो हज़ार अठारह में देखा होगा, अविश्वास प्रस्ताव आया था। इकतालीसवां क्वेश्चन के राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छः वर्ष का। बयालीसवां क्वेश्चन के राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किनके द्वारा किया जाता है? वो किया जाता है राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा। तिरालीसवां क्वेश्चन के भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को लोकसभा भंग करने की शक्ति प्रदान करता है? तो वह अनुच्छेद पिचासी यानी कि एटी फाइव। चौवालीसवां क्वेश्चन, लोक लेखा समिति जिसे इंग्लिश में कहते हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पीएसी जिसका शॉर्ट फॉर्म है, का अध्यक्ष किसके द्वारा मनोनीत किया जाता है? तो वो किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। पैंतालीसवां क्वेश्चन के अमेरिका में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के समतुल्य भारत में कौन से मंत्री का पद है? तो वह है विदेश मंत्री का। छियालीसवां क्वेश्चन के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है? पैंसठ वर्ष। सैंतालीसवां क्वेश्चन के हड़प्पा सभ्यता भवनों का जो निर्माण है किससे किया गया था? पक्की ईंटों से किया गया था। अड़तालीसवां क्वेश्चन के हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय वेधशाला पाई गई है धोलावीरा में। उनपचासवां क्वेश्चन के वैदिक काल में राजाओं द्वारा जनता से वसूले गए कर को क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता था बाली या फिर बलि। ठीक है। पचासवां क्वेश्चन के बुद्ध के मरणोपरांत हुए प्रथम बौद्ध सम्मेलन जो कि हुआ था चार सौ अड़तीस ईस्वी पूर्व में, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये यहाँ पे क्वेश्चन है, महाकश्यप ने। इक्यावनवां क्वेश्चन के बिंबिसार के समय में मगध की राजधानी कौन सी थी? तो वो थी राजगृह। बावनवा क्वेश्चन कि अलेक्जेंडर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? ईसा से 326 वर्ष पूर्व। तिरपनवा क्वेश्चन के गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? जयदेव। चौपनवा क्वेश्चन के विख्यात सांची स्तूप किसने बनवाया था? अशोक ने। पचपनवा क्वेश्चन के तत्माकली नृत्य ये कहाँ का है? ये पूछा गया, ये है केरल का नृत्य।
छप्पनवा क्वेश्चन के मंदिरों में भरमार होने के कारण किसको कैथेड्रल सिटी ऑफ इंडिया भी कहा जाता है? तो वो कहा जाता है भुवनेश्वर को। सत्तावनवा क्वेश्चन के कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा करवाया था? इल्तुतमिश ने। अठावनवा क्वेश्चन के संत कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के। उनसाठवां क्वेश्चन के हुमायूं का मकबरा कहाँ पे है? वो है दिल्ली में। थोड़ा सा इसको जूम कर देते हैं। साठवां क्वेश्चन के भारत में पुर्तगालियों ने किस स्थान पर अपने पहले किले का निर्माण किया था? वो किया था कोचिन में। इकसठवां क्वेश्चन कि कौन भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था? लॉर्ड विलियम बेंटिक। बासठवां क्वेश्चन के शारदा अधिनियम, जो शारदा एक्ट था 1929 का, किससे संबंधित है? वो वो संबंधित है बाल विवाह से। तिरसठवां क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना कि I want the culture of all lands to be blown about my house as freely as possible, यह किसने कहा था? यह कहा था महात्मा गांधी ने। अगला देखते हैं चौसठवां क्वेश्चन, भारत के वयोवृद्ध व्यक्ति यानी कि ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में कौन विख्यात है? दादा भाई नौरोजी। पैंसठवां क्वेश्चन के यंग इंडिया पत्रिका की शुरुआत स्वतंत्रता संग्राम के दौरान किसने किया? वो किया था महात्मा गांधी ने। छियासठवां क्वेश्चन के Somnath the many voice of the history पुस्तक के लेखक रोमिला थापर। सड़सठवां क्वेश्चन के गांधी जी ने 1919 में किसके विरोध में सत्याग्रह चलाया? रोलेट एक्ट के विरोध में। अड़सठवां क्वेश्चन के भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? विनोबा भावे ने। उनसत्तरवां क्वेश्चन के नील यानी कि इंडिगो विद्रोह कहाँ हुआ था? बंगाल में हुआ था ये। सत्तरवां क्वेश्चन के हाल ही में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किसे विश्व का सबसे उम्र दराज जीवित शख्स घोषित किया है? वो किया है काने तनाका को, जो कि 116 वर्षीय है, ये जापानी महिला है। ठीक है। इकहत्तरवां क्वेश्चन के पाकिस्तान की सीनेट में चुनी जाने वाली पहली थारी हिंदू महिला कौन है? वो है कृष्णा कुमार कोहली। बहत्तरवां क्वेश्चन के असम के राज्यपाल जगदीश मुखी को किस राज्य का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? तो किस राज्य का सौंपा गया है? मिजोरम का। तिहत्तरवां क्वेश्चन के भारत का नया वित्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है? सुभाष चंद्र गर्ग को। चौहत्तरवां क्वेश्चन के हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना लॉन्च की है? तो किस राज्य ने की है? उत्तराखंड ने। ये आपके करंट अफेयर्स का क्वेश्चन चल रहे हैं। पिछहत्तरवां क्वेश्चन कि हाल ही में किस खेल संघ को भारत ने राष्ट्रीय खेल संघ के रूप में मंजूरी दी है? तो वह अखिल भारतीय कैरम संघ, तो जो आप कैरम खेलते हो ना, अखिल भारतीय कैरम संघ। छिहत्तरवां क्वेश्चन के हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में केवल महिलाओं की स्पेस वॉक आयोजित करने का निर्णय लिया है? वो लिया है नासा ने।
अगला क्वेश्चन के अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को। अठहत्तरवां क्वेश्चन के हाल ही में सुर्खियों में रहा किरू जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो वो स्थित है चिनाब नदी पर। अगला क्वेश्चन उन्यासीवां, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? अजित कुमार मोहंती को। और जो ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है इसे हम बार्क नाम से भी जानते हैं, शॉर्ट फॉर्म में हम BARC बार्क कहते हैं इसे। अस्सीवां क्वेश्चन के हाल ही में सरकार ने किस बाढ़ प्रबंधन कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो है बाढ़ प्रबंधन तथा सीमा क्षेत्र कार्यक्रम, जिसे शॉर्ट में कहेंगे हम FMBAP। इक्यासीवां क्वेश्चन के हाल ही में किस कंपनी ने बोलो नामक ऐप लॉन्च की है? तो वो किया है गूगल ने। बयासीवां क्वेश्चन के राष्ट्रीय सुशासन केंद्र का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? यह नई दिल्ली में। तिरासीवां क्वेश्चन के अल नागा 2019 संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस अन्य देश के बीच किया जाएगा? तो ओमान के बीच, भारत और ओमान के बीच। ये ओमान में ही होगा। ये होगा 12 से लेकर 25 मार्च के बीच। चौरासीवां क्वेश्चन के हाल ही में किस राज्य ने युवा श्री अर्पण योजना लॉन्च की है? तो वो किया पश्चिम बंगाल ने। पिचासीवां क्वेश्चन के स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में किस शहर का आ, किस शहर को प्रथम स्थान मिला है? इंदौर को मिला है, यह हाल ही में हुई थी अभी। छियासीवां क्वेश्चन के हाल ही में आज़ादी के दीवाने संग्रहालय का उद्घाटन किस शहर में किया गया? ये किया गया नई दिल्ली में। सत्तासीवां क्वेश्चन के भगवान महावीर अहिंसा पुरस्कार के पहले विजेता कौन है? अभिनंदन वर्धमान। ये करंट का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। अट्ठासीवां क्वेश्चन के किस भारतीय वैज्ञानिक को मिसाइल सिस्टम्स अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को। एटी नाइन्थ क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय वन्यजीव दिवस 2019 की थीम क्या है? यह मनाया गया था 3 मार्च को और इसकी जो थीम थी वो है जल के नीचे जीवन लोगों व ग्रह के लिए, यानी कि लोगों और घरों के लिए। नब्बेवां क्वेश्चन के टी बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कलकत्ता में। टी बोर्ड यानी जो आप चाय पीते हो ना उसे कहते हैं टी, ठीक है ना। सिर्फ टी इंग्लिश वाला अल्फ़ाबेट मत समझ लेना, ये टी यानी कि चाय के लिए है, टी बोर्ड, ठीक है। अगला देखते हैं इक्यानवेवां क्वेश्चन के हाल ही में किस खेल को 2022 एशियाई खेलों में शामिल किया गया है, इसको मंजूरी प्रदान की गई है? तो वो क्रिकेट को। अगला क्वेश्चन के हाल ही में किस राज्य ने शीरा यानी कि मोलेसेस पर प्रतिबंध लगाया है? तो किसने लगाया? असम ने। ये जो बेसिकली शीरा है आपका शराब बनाने में काम आता है और अभी हाल ही में यहाँ पे कुछ लोगों की मृत्यु हो गई थी जहरीली शराब पीने के कारण, तो इसलिए यहाँ पे इस चीज़ को प्रतिबंध किया गया है। अगला क्वेश्चन के भारत बांग्लादेश के बीच किस स्थान पर संप्रति युद्ध अभ्यास किया गया? तंगेल स्थान पर। ये तंगेल बेसिकली बांग्लादेश में ही है। ये हुआ था 2 मार्च 2019 को।
अगला देखते हैं कि हाल ही में सेनेगल के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? मैकी साल। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में भारत भारत सरकार ने किस अवधि को अंतर्राष्ट्रीय निर्माण तकनीक वर्ष घोषित किया है? वो क्या है? अप्रैल 2019 से मार्च 2020 तक। अगला क्वेश्चन कि किस भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी क्रिकेट समिति का नया चेयरमैन नियुक्त किया है? तो वो क्या है? अनिल कुंबले को। ये लगातार तीसरी बार चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन कि designing destiny the Heartfulness way नामक पुस्तक के लेखक कौन है? कमलेश पटेल। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 500 छक्के पूरे किए हैं? वो किए क्रिस गेल ने, और ये ऐसा करने वाले पहले खिलाड़ी है विश्व के। अगला क्वेश्चन के शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? एक मार्च को। अगला question EASE E A S E enhanced access and service excellence सूचकांक में किस बैंक को प्रथम स्थान मिला है? वो मिला है पीएनबी को, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक को। तो दोस्तों आज के सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। फटाफट से अपना फीडबैक दे दो कि आपको क्वेश्चन किस टाइप से लगे, कोई चेंजेस वगैरह करने हो तो बता देना। ये पूरी हमारी जो सीरीज चलेगी लास्ट तक बीस हज़ार से हम ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे, बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन की पूरी हम सीरीज चलाएंगे और आपके लिए सौ सौ दो दो सौ करके आपके लिए क्वेश्चन पर वीडियो में आते रहेंगे। तो वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कोई भी डाउट है तो कमेंट कर देना। और चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।